जैहिन दोस्तो आप सभी candidate के लिए बहुत ही बड़ा खुशखबरी है वन रक्षक के पदों पे नई भरती जारी हो गई है दोस्तो और ये जो vacancy है ना वो बारवी pass है आप सिर्फ बारवी pass है इस vacancy के लिए eligible है एक चीज मैं बता दू तो पोटल अगर हम पोश्ट की बात करें तो 1628 पदों पे भरती जारी होई है दोस्तो जिसमें से वन रक्षक का 1484 पोश्ट है LMV light motor vehicle यानि की car driver का 667 पोश्ट है और HMV heavy motor vehicle का आपका 70 पोश्ट है यानि की tractor driver का अब देखिए ये light motor vehicle कहां पे जैसे की आपको आप सभी को पता है अभ्यारन होता है ना तो वहाँ पे ट्यूरिस्ट आता है तो उन सब को घुमाने के लिए जो काम करता है ना गाइट का वोई LMV driver होता है तो उसी का vacancy है वो ठीक है टूटल आप लोगों का 1628 पदों पे भरती है बारवी पास वालों के लिए सांदार मौका है दोस्तो ये मौका ना जाने मत दिजी क्योंकि इसका जो selection की process है ना वो बहुत ही आसान होने वाली है आगे आप लोगों को step by step जिसको मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में दोस्तो इस वीकेंसी का complete details आसान भासम बताने वाला हूँ बस आप लोगों से एक मांगे वीडियो में बने रहीएगा अन तक 37 वीडियो को like जरूर कर दीजेगा आपको form कैसे फिल करना इसमें ये भी मैं बताने वाला हूँ देखे दोस्तो एक चीज बता दो ये जो वीकेंसी है ना वन रक्षक की जो नई भरती आई है इसमें पोश्ट आपको 1628 मिल रही है वन रक्षक 1484 लाइट मोटर विकल 66 है हमवी सा 70 पोश्ट है इसमें अपलाई डेट की अगर हम बात करते हैं तो 1 जुलाई 2024 इस विकेंसी का लाश डेट है उससे पहले आप लोग form फिल कर लिजेगा कैसे फिल करना है आगे देखते रहे ये ठीक है योग्यता अगर आप बारवी पास है सिर्फ और सिर्फ बारव पास रखी गई है अगर age criteria के हम बात करते तो 18 से 40 साल के candidate इसमें फॉम फिल कर सकते हैं 18 से 40 साल आप समझ सकते हैं एज की गेप कितने जादा है बहुत सारे candidate ऐसे हैं जो 25-30 साल के बाद फॉम फिल नहीं कर पाते क्योंकि उनका बहुत सारे के vacancy में फॉम फिल के लिए age over हो जादा फॉम की फी रहती है जिसके वज़व से बहुत सारे candidate फॉम फिल नहीं कर पाते हैं तो उन सभी को बता दू दोस्तो फी 00 है अगर हम बात करें तो इस vacancy male भी अपलाई कर सकते हैं और female अपलाई कर सकते हैं दोनों ही अपलाई कर सकते हैं साथी साथ ये जो vacancy है ना one आप से license मंगेगा दोस्तो लेकिन ये जो post है ना one रक्षक की इसमें आप लोगों को बता दू कि ये बारवी pass है ठीक है और ये 8 pass भी हो ना और आपके पास license है आप इस vacancy के लिए eligible हो इसमें अगर हम बात करें और रक्षक की तो राइपूर से 199 post है दूर्ग से 192 post है बिला इसमें आगे correct कर देगा विकेंसी का ये 295 है टोटल मिलाकर के 1484 पदों पे भरती आई हुई है ये संभाग समझ लिजे एक एक जोन होता है उस जोन के अंदर का पूरा बटा हुआ है दोस्तो ठीक है ये कांकेर बस्तर ये बिलासफूर इसी प्रकार से वहाँ पे भरती नि अब ये PhD में आपका height वगे रचेच होगा और PET में भीया आपका लंबी कुद है आपका गोला फेक है और 800 मिटर और 200 मिटर का दोड़ है आपका complete है टोटल आपका होगा 100 नंबर का ठीक है उसके बाद दूसरा नंबर पे ये written exam है ये भी आपका होगा 100 अंका टोटल हो गया 200 नंबर का ठीक है इसी से आपका merit बनने वाला है ठीक है तीसरा walking test अगर आप written exam qualify कर लेते हैं तो जितने का merit में नाम आता है वो सभी के सभी qualify किसके लिए qualify हो जाते हैं walking test लिए इसमें क्या है दोस्तों आपको बता दू 25 किलोमेटर को 4 घंट में चल के पैदल चाल करना रहत है यह तो हो गया दोस्तों इसका selection की process अब देखें यह PT-PCT में कितना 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 समय में अगर दो निकालोगे तो कितना number लेगा यह क्या क्या होगा यह सभी कुछ जानकारी चलिए मैं आप लोगों को notification में ले करके चलता हूँ जहां पे आप लोगों को complete details मिल जाएगा सा कि मैंने इसमें form कैसे फिल करना है इसका पूरा जानकारी बता दिया हूँ ठीक है तो अभी हम CG Forest की official website में आ चुका हूँ ठीक है तो आपको कुछ नहीं करना है थोड़ा सा scroll कर लेना है scroll करते ही आपके सामने में जितनी भी vacancy आई है सब के बारे में details आ जाएगा अब देख फिर से इसमें online form fill मंगा गया है ठीक है तो देखे यहाँ पर पूरा vacancy का details है अब वी भागिये नियम 2024 को आप download कर लीजे download करते ही आपके सामने में कुछ इस प्रकार से सो होना ही start हो जाएगा जो 25 पास 2023 से 11 6 2023 तक online form fill हुआ था दोस्तो लेकिन इस vacancy को एक बार फिर से open कर दिया है 12 6 से 17 2024 राद 11 बच के 69 मिनिट तक ठीक है अब देखे इसमें जितने भी है न टोटल जो भी नियम है वो सारा कुछ डिटेल यहाँ पर फिर से दे दिया है अब देखे यहाँ पर selection process salary पहले salary सबसे पहले देख लिजे आपको वेतन मिलेगा दोस्तों 5200 से 20200 के बीच में ठीक है 1900 ग्रेट पे के हिसाब से ठीक है अब देखे एक चीज़ बता दू इसमें आपका height क्या मंगा गाए है तो भाया अगर आप अनुसूची जन जाती और male candidate है तो 152 सेंटीमिटर female candidate है तो 145 सेंटीमिटर और अन्य है जैसे कि आप SC हो BC हो EWS हो UR candidate हो 163 सेंटीमिटर आपका होना चाहिए और female में 150 सेंटीमिटर अब सीना का समान अब देखे आपका chest कितना होना चाहिए जैसे कि आपका unreserved category मतलब AC हो गया इसमें हालाकि इस 36 गड़ वेकेंसी है तो 36 गड़ वेकेंसी में एक फाइदा है आप लोगों का जो PT होगा जो धक्छाता परिक्छा है वह आप लोगों का 7 का होगा इसमें से का नंबर में देख लिए चौथा में 200 मिटर की दोड होगा 25 संका, 800 मिटर का दोड होगा 25 संका, लंबी कुद होगा 25 संका, गोला फेक होगा 25 संका, आप देखे इसमें 200 मिटर के दोड में अगर आप 24.50 सेकेंड या उससे कम में अगर निकालते हैं 200 मिटर का दोड क इसी प्रकार से पूरा कम होते गया है, महिलावों में भी आपको क्या करना है 200 मिटर को 28.50 सेकेंड या उससे कम में निकालोगे तो आपको 25 संक मिलेगा, देख सकते हो, टोटल डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है, उसके बार सेम 8 मिटर दौर को 2 मिनट 10 सेकेंड, इसमें 3 मि में यह notification मैं description में डाल देगा, वहां से आप जा करके देख लिजेगा, अब लंबी कुद, लंबी कुद आपको 3 प्रयास देगा, ठीक है, 3 प्रयास में 5.500 मिटर या इससे अधिक अगर लंबी कुद कुदते है तो आपको 25 संक दिया जाएगा, ठीक है, उसके बाद 5.255 मि हो सबको, ठीक है, गोला फेक भी है, गोला फेक पूरुस का वजन रहेगा 7.26 किलो, और महिला का रहेगा 4 किलो, 9 मिटर या उससे अधिक आप फेकोगे तो 25 अंक, आपको 25 अंक मिलेगा, 8 मिटर से अधिक फेकोगे 20 अंक मिलेगा, 7 मिटर से अधिक फेकोगे 15 अंक मिलेगा ठीक है अब इसके बाद 100 अंग का आपका लिखित परिच्छा होगा जिसके लिए आपको 15 गुड़ा कैंडिडेट को बुलाया जाएगा और 2 घंटा का टाइम मिलेगा भीया इसमें बोनस का भी प्रमार पत्र का आपका बोनस का प्राउधान है इसमें NCC का सीर ठीक है इस प्रकार से कुछ-कुछ अगर आपको पास नेस्नल लेवल की खेल का सर्टिपिकेट है तब भी आपको बोनस मिलने वाली है आपको चैयन सुची देख सकते हैं दोस्तों 100 अंग क्यानि के टोटल 200 अंग के अधार पे बनेगा पैदल चाल भी है आपको जो 25 किलोमेटर को आपको 4 घंटे में पूरी करना है और महिला कैंडिडेट को 4 घंटे में 14 किलोमेटर को पूरी करना है इस प्रकार से इस वेकेंसी का कम्प्लीट डिटेल्स मैंने बता दिया और दे इस प्रकार से दोस्तों इस CGU1 रक्षक की जोग एकिंसी आई हो, उसके बारे में A to Z complete details मैंने बता दिया, किसी भी प्रकार का सवाल है, अगर आपके मन में तो जरूर कमेंट कर दीजेगा, साथी साथ वीडियो को लाइक नहीं के तो लाइक कर दीजे, चैनल को कर लिजे, डेली नहीं नहीं भरती की अपडेट कर आता हूँ, फिर मिलते हैं नेक शुड़ों में नहीं गवर्मेंट जोब, नहीं सरकारी नोखरी का अपडेट के साथ तब तब के लिए, जैन!